Hello guys, welcome to current affairs funda. EPFO SSA का जो नोटिफिकेशन आया हुआ है, इसमें गाइस लगभग 2700 के आसपास में वैकेंसीज हैं और बहुत सारे लोग प्लानिंग कर रहे हैं इस एग्जाम को फिल करने के लिए। लेकिन एक ऐसा सेक्शन है जो है आपका जनरल अवेयरनेस, जनरल नॉलेज, तो उसमें क्या कंटेंट पढ़ना है, क्या बुक एंड सोर्सेस है, उनके ऊपर मैं काफ़ी डिटेल में यहाँ पर डिस्कशन करूंगा। तो जो सिलेबस होने वाला है जीके और जीए का, आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, आपको सब कुछ समझ में आएगा। अगर हम नोटिफिकेशन को ध्यान से देखें तो उसमें पांच आपको अलग अलग जो नेम ऑफ द टेस्ट है वो आपको दे रखे हैं। पहला आपका है जनरल एप्टीट्यूड, फिर है आपका जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस। तो इस वाली चीज को पढ़ने के लिए देखो गाइस, MARKS का वेटेज बहुत अच्छा खासा है, 120 नंबर, तो कहीं ना कहीं पर सिलेक्शन में एक बहुत अहम भूमिका ये निभाएगा। अब इस 120 MARKS के लिए आपको क्या क्या सोर्सेस फॉलो करने होंगे, कहां कहां पर आपको क्वेश्चंस किस एरियाज में मिल सकते हैं, उनके ऊपर हम काफी डिटेल यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं। और जो बचे हुए सेक्शन है, जैसे कि जनरल एप्टीट्यूड है, आपका क्वांटिटेटिव एबिलिटी है और आपका जो जनरल इंग्लिश है, ये चीजें मैं एक सेपरेट वीडियो में डिस्कस करूंगा। अभी मैं जीए और जो आपका जीके वाला है ये पोर्शन यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता है कि 30 क्वेश्चन होंगे और एक क्वेश्चन का वेटेज जो है वो 4 MARKS का होगा। तो अगर हम क्वेश्चन वाइज देखें तो काफी कम क्वेश्चन है, लेकिन अगर आप MARKS वाइज देखोगे तो ये काफी बड़ा वेटेज प्ले करेगा आपके सिलेक्शन में। तो जैसा कि यहाँ पर दो अलग अलग चीजें हैं, एक है आपका जनरल नॉलेज और एक है आपका जनरल अवेयरनेस, ठीक है। तो देखो जनरल नॉलेज में आपका जैसे हिस्ट्री हो गया, इंडियन आर्ट एंड कल्चर हो गया, ज्योग्राफी हो गया, पॉलिटी हो गया, साइंस हो गया, इकोनॉमी हो गया, ये सारी चीजें आपकी आ जाती हैं। अगर हम थोड़ा सा और अच्छे से समझें इसको, तो जैसे जो ज्योग्राफी ऑफ इंडिया है वो आपको थोड़ा सा डिटेल में पढ़नी है, ठीक है। साइंस एंड टेक का थोड़ा सा पोर्शन पढ़ना है, मॉडर्न इंडिया पढ़ना है आपको, ठीक है। अगर हम देखें कि जो इकोनॉमी है उसको थोड़ा डिटेल में आपको पढ़ना होगा, ठीक है। और जो भारत का संविधान है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, ये काफ़ी डिटेल में आप पढ़ोगे तो वहाँ से आपको एक दो क्वेश्चन मिल सकते हैं, ठीक है। फिजिक्स हो गया आपका, केमिस्ट्री हो गया और जो बायो हो गया, तो इसमें से जो बेसिक रेफरेंस है वो आपको पढ़ना है। ये सारा कंटेंट आपको एक ही प्लेस पर एक बुक में मिल जाएगा। मैं आपको उस बुक का नाम यहाँ पर बता दूंगा। ये है गाइस लूसेंट जीके की बुक, उसमें सब कुछ डेप्थ में है। और जो ये जनरल अवेयरनेस वाला पोर्शन है, इसमें आप देख लो कि जो स्टैटिक जीके आपका हो जाता है। स्टैटिक जीके में आप इस तरीके समझे, जैसे हम देख लें कि भारत की जो फेमस रिवर्स हैं, ठीक है, कभी उनसे रिलेटेड है, जो भारत के फेमस डांसेस हैं, ठीक है, यूनेस्को की जो अलग अलग वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं उनके बारे में डिटेल, और हर एक स्टेट और वहाँ पर जो भी आपके नेशनल पार्क्स हैं, ठीक है, या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, तो उनके बारे में आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, कैपिटल हो गया, करेंसी हो गया, या फिर आप ये देख लें कि आप ये एक फॉर्मेट और भी समझ सकते हैं, जैसे कि जो स्टेट है उनके गवर्नर कौन है, सीएम कौन है, तो ये सारी चीज़ें आपकी स्टैटिक जीके में आ जाती हैं। प्लस जो current affairs day to day life में क्या कुछ चल रहा है हर एक मंथ में, जैसे किसी का भी Appointment रिसेंट में हुआ। देखो गाइस 30 क्वेश्चन है, अगर हम MARKS देखें तो वो मुझे लग रहा है 120 MARKS आपके हो जाएंगे यहाँ पर।
तो ऐसा है कि सारे क्वेश्चन आपके, ये नहीं कि आपके यही जीके से आ जाएंगे, ठीक है। हो सकता है कि लगभग पंद्रह अठारह क्वेश्चन के आसपास यहाँ से हो, और हो सकता है कि लगभग पंद्रह क्वेश्चन या बारह क्वेश्चन के आसपास जो है वो आपका इस वाला जनरल अवेयरनेस से हो। तो आप देख सकते हैं कि लगभग मुझे ऐसा लग रहा है कि फिफ्टी सिक्सटी का लगभग रहेगा कि दोनों जगह पर, ठीक है। कि जैसे हो सकता है सिक्सटी के दोनों के इक्विवेलेंट मार्क्स यहाँ पर पूछ लिए जाए, या फिर हो सकता है यहाँ पर एट्टी मार्क्स का हो जाए और यहाँ पर आपका फोर्टी का हो जाए, कोई भी सिचुएशन यहाँ पर बन सकती है, ठीक है। क्योंकि एग्जामिनेशन जो है वो एक तरीके से जीएस ओरिएंटेड यहाँ पर है, जीएस प्लस जीए, ठीक है। तो जीए में भी बहुत सारी चीजें होती हैं। Current affairs जो डे टू डे लाइफ में, जैसे Appointment हो गया, कोई Sports की न्यूज़ आ गई, कोई Obituary है, कभी अवार्ड्स वगैरह मिले, जैसे ऑस्कर अवार्ड्स अभी रिसेंट में मिले, अगर हम नोबेल प्राइज की बात करें तो उनसे जुड़े क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो ये जितनी भी चीज़ें हैं ये गाइस काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपके लिए है, ओके। और लास्ट सेवन मंथ का अगर आप Current Affairs पढ़कर जाओगे तो आप अच्छा खासा स्कोर इस एग्जाम में एटलीस्ट आप ला सकते हो, ठीक है। अब जो बुक्स हैं, आप जैसे ये जीए वाली जो मैं आपको बात कर रहा हूँ जनरल नॉलेज के लिए, ये आप लुसेंट पब्लिकेशन ले लो, ये लगभग मुझे लग रहा है टू हंड्रेड के आसपास में आपको बुक मिल जाएगी किसी भी पब्लिक स्टोर पर। और जनरल अवेयरनेस के लिए हर एक मंथ के पाँच सौ MCQs हम रिलीज करते हैं बहुत ही डिटेल में। तो Current Affairs आपको Daily भी मिलता है, प्लस Weekly भी मिलता है, और आपको जो Current Affairs है वो मंथली बेसिस पर भी मिलता है, ठीक है। तो ये सब कुछ अगर आप पढ़ो लास्ट सेवन मंथ का आपको चाहिए तो PDF फॉर्मेट में आपको मिल जाएगा, आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। Current affairs funda के मोबाइल एप्लीकेशन पर आपने ये मिल जाएगा सब कुछ। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। और अभी ऑफर में केवल आपको ये टू एट्टी रुपीज में ये पूरे एक साल का PDF पैकेज मिल जाएगा, ठीक है। इसमें ए टू जेड सारे Current Affairs बहुत ही डिटेल में गाइस दे रखे हैं, अगर आप इनको पढ़ते हो तो एग्जाम में इसके बाहर तो कुछ नहीं आने वाला, ठीक है। और जो भी आगे के एग्जाम्स आएंगे वो सारे आपके कवर होंगे, चाहे एसएससी हो, रेलवे हो, कोई भी बैंक का एग्जाम हो, सब कुछ आप जो है इसमें अच्छे से कर सकते हो। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे इसका दे दूंगा, ठीक है। तो ये है कंप्लीट ये सिलेबस। और बाकी आप ये मत सोचो कि यार ये बहुत वास्ट है कैसे करेंगे, आप कोशिश करना MCQ पढ़ना। एक लुसेंट जीके के एमसीक्यूज आपको इंटरनेट पर बहुत जगह मिल जाएंगे, आप इसको खत्म कर लो। लगभग बारह घंटे की मैराथन वीडियोस डाली गई हैं जनरल नॉलेज के ऊपर लुसेंट जीके, तो आप उन वीडियोस को देख सकते हो, उससे आपका कवर हो जाएगा। और बाकी जो ये Current Affairs हैं ये डिटेल में अगर आप पढ़ोगे तो इसके लिए आप Current affairs funda के सोर्स को फॉलो कर लेना, वो एनफ है, उसमें आपका पूरा कवरेज हो जाएगा, ठीक है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो में जो आपका क्वांट का और बाकी सिलेबस है वो मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा। अगर आपके जो भी सवाल होंगे इस एग्जाम से जुड़े हुए तो आप प्लीज नीचे पूछिएगा, मैं हर एक सवाल का आपको फास्ट रिप्लाई जरूर करूंगा। Thank you so much guys, have a good day to all of you. Once again we will meet in next video.